हेलो एवरीवन, आपकी रिक्वेस्ट पे हमने अपने जनरल स्टडीज़ के कोर्सेज पर 30% डिस्काउंट की डेडलाइन को और एक्सटेंड कर दिया है। ये डिस्काउंट हमारे इन तीन कोर्सेज के ऊपर वैलिड है। अगर आप जनरल स्टडीज़ की एक कॉम्प्रिहेंसिव प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो हमारा जीएस फाउंडेशन कोर्स के अंदर एनरोल करा सकते हैं। इस फाउंडेशन कोर्स के अंदर हम आपके प्रीलिम्स के पूरे सिलेबस को कवर कराएंगे, साथ ही साथ मेंस के आपके जनरल स्टडीज़ के चारों पेपर का सिलेबस कवर कराया जाएगा। जीएस फाउंडेशन कोर्स के अंदर करंट अफेयर्स का कोर्स भी इंक्लूडेड है, तो अगर आप जीएस फाउंडेशन कोर्स लेते हैं तो उसके बाद आपको एथिक्स या फिर करंट अफेयर्स के कोर्स को अलग से लेने की ज़रूरत नहीं है, वो सब इसके अंदर इंक्लूडेड रहेगा। हमारा एक मेजर फोकस है आंसर राइटिंग के ऊपर। तो जनरल स्टडीज़ के अंदर जब भी हम कोई टॉपिक करेंगे तो उस टॉपिक से जुड़े हुए किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, उन क्वेश्चन को कैसे टैकल करना है, आंसर राइटिंग में किस तरह का इंट्रोडक्शन होना चाहिए, बॉडी के अंदर क्या चीज़ आएगी और कंक्लूजन किस तरह से लिखना है, ये सारी की सारी चीज़ें आपको क्लास के अंदर प्रैक्टिस कराई जाएंगी। जीएस के कोर्स के बाद आपको किसी और तरीके के सोर्स को फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है। आपका जनरल स्टडीज़ के लिए जो प्राइमरी सोर्स रहेगा वो हमारी क्लासेस रहेंगी और क्लासेस के साथ साथ जो भी हम आपको नोट्स प्रोवाइड करेंगे वो रहेंगे। इसके अलावा अगर आप इस साल मेंस लिखने वाले हैं, आपको लगता है कि आपका प्रीलिम्स अच्छा हुआ है, या फिर आप 2023 के लिए एथिक्स के प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो हमारा एथिक्स का बैच भी स्टार्ट हो रहा है। एथिक्स के बैच के अंदर आपकी टोटल 27 क्लासेस होंगी। 27 क्लासेस में से ऑलमोस्ट 15 क्लासेस होंगी जिसके अंदर आपके सिलेबस को कवर कराया जाएगा और इन 15 क्लासेस के बाद 12 क्लासेस होंगी जो कि आपके आंसर राइटिंग के लिए होगी। इस इन आंसर राइटिंग क्लासेस के अंदर हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ आपके कुछ मॉक पेपर्स को भी हम डिस्कस करते रहेंगे ताकि आपको एक आइडिया लगे कि एथिक्स के क्वेश्चंस को आपको कैसे टैकल करना है। एथिक्स के अंदर सिलेबस कवर करने से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्वेश्चंस का आंसर करना। एथिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें upsc ये देखना चाहता है कि आप अपनी नॉलेज को किस तरह अप्लाई करते हैं और वो एप्लीकेशन पार्ट, वो जो डायनेमिक नेचर एथिक्स का, वो आंसर लिखने के बाद ही आएगा। तो इसीलिए हमने आपकी 12 क्लासेस आंसर राइटिंग को डिवोट किए हैं एथिक्स के कोर्स के अंदर। हमारा करंट अफेयर्स का कोर्स भी एक सेपरेट कोर्स स्टार्ट हो रहा है कि अगर आप जीएस फाउंडेशन कोर्स नहीं लेते तो आप करंट अफेयर्स में भी एनरोल करा सकते हैं। अगर आप सिविल सर्विसेज 2023 के लिए सीरियस हैं तो करंट अफेयर्स को बिल्कुल भी नेग्लेक्ट मत कीजिएगा, क्योंकि अगर इस साल के आप प्रीलिम्स का पेपर को भी देखेंगे तो उसके अंदर आप देखेंगे कि लगभग 45 क्वेश्चन जो हैं वो आपके करंट अफेयर्स से आए हैं। और करंट अफेयर्स में भी ऐसा नहीं है कि बहुत ही ईजी क्वेश्चंस थे, आपको एक थॉरो अंडरस्टैंडिंग चाहिए। अगर आप डेली न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं तो आपके लिए क्वेश्चंस काफ़ी ईजी होते हैं। तो हमारा ये जो प्रोग्राम होगा, इस प्रोग्राम के अंदर हम आपको मिनिमम दो न्यूज़पेपर की कवरेज कराएंगे जिसके अंदर से आपको लगभग सारी की सारी न्यूज़ कवर होती जाएंगी। तो आपको करंट अफेयर्स के कोर्स के बाद अलग से कोई भी न्यूज़पेपर पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। बस जो नोट्स हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं वो नोट्स आपको रीड करने हैं, जो हम आपको क्लासेस प्रोवाइड कर रहे हैं उन क्लासेस को आपको अच्छे से रिवाइज करना है और उन नोट्स को बार बार पढ़ते रहना है अपने एग्जाम तक। करंट अफेयर्स के कोर्स के अंदर आपके प्रीलिम्स से जुड़े हुए फैक्ट्स को भी कवर किया जाएगा और साथ ही साथ मेंस के अंदर जो करंट अफेयर्स को आप कैसे इंक्लूड कर सकते हैं, आपका करंट इवेंट जो चल रहा है वो करंट इवेंट आपके स्टैटिक सब्जेक्ट से किस तरह रिलेट होता है, ये सारी की सारी चीज़ें आपके इस कोर्स के अंदर कराई जाएंगी। करंट अफेयर्स की आपको डेली पीडीएफ प्रोवाइड की जाएगी। ये जो पीडीएफ है, इस पीडीएफ के अंदर आपको दो न्यूज़पेपर की समरी मिलेगी। ये पीडीएफ आपको डेली रीड करनी है, इसके आपको अलग से कोई नोट्स नहीं बनाने, पर इनको रीड करना है आपको। फिर उसके बाद आपकी वीकली करंट अफेयर्स की क्लास होगी। इस वीकली क्लास के अंदर हम करंट अफेयर्स को एक सिस्टमेटिक तरीके से अरेंज करके आपको बताएंगे कि कौन सी न्यूज़ आपके जनरल स्टडीज़ के किस पेपर में आती है, ठीक है। उसका जो भी एनालिसिस होगा वो सारी की सारी चीज़ें हम उसके अंदर कवर करेंगे। बहुत सारी न्यूज़ ऐसी होती हैं जो डेली बेसिस पर रिपीट हो रही होती हैं, तो जब हम वीकली न्यूज़ को कवर करेंगे तो उस न्यूज़ से जुड़े हुए पिछले पूरे हफ्ते में जो भी फैक्ट आए थे, जो भी एनालिसिस आया था, वो सारा का सारा आपको एक ही जगह पे प्रोवाइड कर देंगे ताकि आपकी रिवीजन ईजी हो जाए। करंट अफेयर्स के हमारे इस कोर्स में प्रीलिम से पहले आपकी स्पेशल रिवीजन क्लासेस भी होंगी ताकि जो भी हमने करंट अफेयर्स किया आप उसको रिवाइज भी कर सकें। एक चीज़ मैं फिर से रिपीट करना चाहूँगा कि अगर आप हमारा जीएस फाउंडेशन कोर्स लेते हैं तो आपको अलग से एथिक्स या करंट अफेयर्स लेने की ज़रूरत नहीं है, ये दोनों के दोनों इसके अंदर इंक्लूडेड हैं। जीएस फाउंडेशन कोर्स आपका एक वन स्टॉप सॉल्यूशन बनेगा 2023 सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन के लिए। इस कोर्स के बाद आपको कुछ और रेफर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, चाहे वो आपके नोट्स हो या फिर आंसर राइटिंग प्रैक्टिस हो। जो हम डिस्काउंट प्रोवाइड कर रहे हैं, जो फर्स्ट थर्टी स्टूडेंट्स एनरोल करेंगे उनको थर्टी परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। उसके बाद ये डिस्काउंट ट्वेंटी परसेंट का हो जाएगा नेक्स्ट थर्टी स्टूडेंट्स के लिए, और फिर डिस्काउंट आपका टेन परसेंट हो जाएगा। इन कोर्सेज के अंदर आपके सिलेबस को तो कवर कराया ही जाएगा, साथ ही साथ ये भी इंश्योर किया जाएगा कि आपको चीज़ें समझ में भी आ रही हैं। ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ सिलेबस कवर कराते जा रहे हैं, चाहे आपको समझ में आए या ना आए। एक पर्सनल अटेंशन के साथ आपकी क्लासेस कंडक्ट कराई जाएंगी। बाकी डिटेल्स के लिए आप हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और टेलीग्राम के ऊपर भी आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। टेलीग्राम और ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगा। Thank you.